तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप लोग देखते हो ये जो है लगभग 1.7 एम्पियर कंज्यूम कर रहा है।
तो दोस्तों कुछ समय पहले ना मैंने एक inverter बनाया था, मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये जो है ना 100 वाट का inverter है। तो इसमें साइड में आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे छेद किए थे जिससे कि इसकी हीट बाहर आ जाए। और मैं इसका बैक साइड आपको दिखा देता हूँ। तो इसका बैक साइड आप लोग देख सकते हो। तो ये जो है यूपीएस का सॉकेट है, तो मैंने इसे यहाँ पे लगाया है। तो पिछली वीडियो में मैंने आपको एक मतलब पावर सप्लाई दिखाया था जिसे मैंने यूपीएस के डब्बे से बनाया था, तो उसी का ये सॉकेट मैंने यहाँ पे लगाया है। और यहाँ पे इनपुट का प्लस और माइनस मैंने कुछ इस तरह से लगाया है। और मैंने यहाँ पे नट बोल्ट लगा दिया जिससे कि मैं यहाँ पे वायर कर सकूँ। और मैं आपको थोड़ा आगे से भी दिखा देता हूँ। तो जैसे कि देख सकते हो आगे से ये कुछ इस तरह से लगता है। और ये जो है बेसिकली पावर, यहाँ पे लाइट आती है। और ये जो इसका ऑन ऑफ स्विच है। और ये जो है मैंने अपने जो नाम का आखिरी का 4 अक्षर दिखाई, इसे आपको ब्रांड मत समझना। और इसका नीचे कुछ इस तरह से मैंने गुटके लगाए हैं। तो ये मैंने मतलब ये वाला जो मैंने लगाया ना, ये मतलब ट्रांसफार्मर के लिए लगाया क्योंकि ट्रांसफार्मर यहाँ तक आता है पूरा, तो ट्रांसफार्मर का भी भारी हो जाता है ना, इसलिए मैंने ये वाला लगाया है। तो अभी मैं इसे आपको खोल के दिखाता हूँ इसे मैंने अंदर में कैसे कैसे बनाया है। तो खोलने के लिए मैं ये वाला स्क्रू ड्राइवर यूज़ कर रहा हूँ। तो इसके ढक्कन में ना मैंने 4 स्क्रू लगाए जिससे मैं इसे खोल सकूँ। कभी अगर ख़राब होता है तो मैं इसे खोल सकूँ, इसलिए मैंने यहाँ पे स्क्रू लगाया था। तो मैं फटाफट से इसे खोल लेता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप लोग देखते हो ये अंदर से कुछ ऐसा लगता है। और ये ना मतलब प्लाई का टुकड़ा है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे प्लाई का यूज़ किया। और ये जो है 3 mm का प्लाई है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। <laughs> मैंने यहाँ पे डेट लिख के रखा था कि मैंने ये किस दिन बनाया है। तो ये 3 mm का प्लाई का टुकड़ा है। और मैंने यहाँ पे एशियन पेंट किया है वाइट कलर का, जिससे कि आप लोग देख सकते हो ये काफ़ी शाइन कर रहा है। और मैंने यहाँ पे मतलब ब्लैक कलर के मार्कर से यहाँ पे बॉर्डर भी बनाया था ताकि इसकी लुक काफ़ी अच्छी हो जाए। तो आप लोगों को मैं जूम करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि मैंने कौन सा कौन सा कंपोनेंट यूज़ किया। तो बेसिकली ये जो है ट्रांसफार्मर है, ये ना 300 वाट का ट्रांसफार्मर है, लेकिन ये बोर्ड ना 100 वाट का ही बोर्ड है, इसलिए हम लोग ऐसे मैक्सिमम 100 वाट ही ले सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने स्विच लगाया है और यहाँ पे मैंने LED को लगाया है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये जो है मतलब इनपुट के कनेक्शन है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये जो इनपुट के कनेक्शन है और ये जो आउटपुट का सॉकेट है। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हो यहाँ पे स्विच है और ये LED है। और ये जो ट्रांसफार्मर है ना, ये मैंने खुद ने बनाया है, मतलब मैंने दो यूपीएस के ट्रांसफार्मर का यूज़ करके इसे मैंने बनाया है। तो इसलिए आप लोग देख सकते हो ये जो मैंने बॉबिन है मैंने कागज़ से बनाया है, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। और इसके अंदर वाइंडिंग भी मैंने ही की है। तो ये बेसिकली दो यूपीएस के ट्रांसफार्मर को मिला के मैंने इसे बनाया है। तो मैं वापस से इसका ढक्कन को लगा देता हूँ। तो मैंने इसका सर्किट डायग्राम आपको वीडियो के एंड में दिखा दूंगा कि मैंने ये कैसे बनाया है। तो इसे मैंने बेसिकली एमसील से किया है, आप लोग मतलब ये मत समझना कि मैंने इसे मतलब ये प्लाई से किया है। तो मैंने यहाँ पे एक, तो यहाँ पे मैंने एक मतलब ये जो प्लाई है मैंने ऐसे करके लगाया, फिर मैंने एक यहाँ पे लगाया, फिर यहाँ पे मैंने एमसील को ऐसे करके लगा दिया जिससे कि ये राउंड शेप आ गया। फिर मैंने यहाँ पे सैंड पेपर से इसे घिस दिया जिससे कि ये मतलब काफ़ी अच्छी इसकी फिनिशिंग आ चुकी है। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये ऐसा लग रहा है जैसे हमने बिल्कुल मार्केट से परचेज़ किया। मैंने मतलब इसकी डेकोरेशन में काफ़ी ध्यान दिया और काफ़ी मेहनत भी लगी इसे बनाने में। तो अभी मैं इसका आपका बैटरी पैक दिखाता हूँ।
तो दोस्तों बैटरी के लिए आप लोग देख सकते हो मैंने ये बैटरी सिस्टम बनाया है, तो इसमें भी मैंने अपना नाम लिख के रखा है। तो बेसिकली ये एक 3S 5P का एक मतलब लिथियम आयन बैटरी अरेंजमेंट है, जिसमें कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे टोटल 3 सॉकेट है जिसमें जो कि सीरीज़ में कनेक्ट है, और ये पांचों मतलब होल्डर्स पैरेलल में कनेक्ट है। और इसे भी मैंने मतलब प्लाई से ही बनाया, आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये जो 3 mm प्लाई का है। और ये मैंने ना जो लिथियम आयन बैटरी का होल्डर आता है ना उसका मैंने कनेक्टर यूज़ किया, तो ये स्प्रिंग वाला कनेक्टर माइनस वाला, और यहाँ पे मैंने प्लस वाला कनेक्टर लगाया है। तो फिलहाल मेरे पास ना यहाँ पे टोटल 12 बैटरी है, इसलिए मैंने मतलब 12 बैटरी ही लगाई है। बाकी 3 बैटरी का जगह खाली है जो क्योंकि मेरे पास बैटरी नहीं है इसलिए मैंने यहाँ पे नहीं लगाया। और मैं मतलब डिफरेंट नंबर में बैटरी नहीं लगाना चाहता, मतलब मैंने हर जगह इक्वली बैटरी लगाई है। मैं मतलब 5 या 4 या 3 ऐसे करके नहीं लगाना चाहता, वरना वो बैटरी ख़राब भी हो सकता है। और ये रहा इसका कनेक्टर, मैं आपको दिखा दूँ। तो ये रहा इसका आउटपुट और इनपुट, यहाँ से हम लोग इसे चार्ज भी कर सकते हैं और इसका आउटपुट भी ले सकते हैं। तो ये भी बेसिकली कनेक्टर मैंने मतलब UPS का जो सर्किट है उसी से निकाला है, मतलब मैंने काफ़ी सारी चीज़ों को रिसाइकल किया है। और यहाँ पे मैंने एक स्विच लगाया और ये मैंने डिस्प्ले लगाई है, तो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये डिस्प्ले आप लोग देख सकते हो, यहाँ पे वोल्टेज दिखा रहा है 12.4 वोल्ट, और ये जो करंट दिखा रहा है ना ये बिल्कुल ये मतलब ऐसे बाय डिफॉल्ट करंट दिखा रहा है, क्योंकि मैं आपको बता दूँ इसका जो करंट का सिस्टम है ना वो मैंने गलती से ख़राब कर दिया। मतलब मैंने मतलब इसको यहाँ पे लगाने के लिए ना इसे सोल्डरिंग कर रहा था वायर, मुझसे ना गलती से क्या हुआ करंट सिस्टम को मेजर करने वाला कुछ मतलब सोल्डरिंग कंपोनेंट खराब उठ गए वहाँ से, मतलब उसकी जगह से डिसोल्डर हो गया और मैं उसे वापस सोल्डर नहीं कर पाया, जिससे कि इसका जो करंट का सिस्टम है पूरा ख़राब हो चुका है। बस हमें इसमें वोल्टेज ही दिखता है, ये करंट मतलब बिल्कुल फेक है, इसलिए मैंने करंट का कनेक्शन किया ही नहीं। ये मतलब 50 दिखाएगा बाय डिफॉल्ट, ये 50 दिखाता है। तो मैं इसको आपको थोड़ा आगे से भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने कुछ मतलब होल्स किए जिससे कि अंदर में जो BMS लगा है उसे मैं मतलब ठंडा रख सकता हूँ। तो आप लोगों को दिख रहा होगा नहीं पता नहीं, लेकिन मैंने इसके अंदर BMS लगाया है जो कि 10 एम्पेयर का BMS है, इसलिए मैंने यहाँ पे 10Ah लिख के रखा है। BMS मैंने इसलिए लगाया क्योंकि मैं नहीं चाहता कि इससे मतलब ज़्यादा करंट चला जाए और बैटरी मतलब ओवर डिस्चार्ज हो जाए। तो BMS लगाने का फ़ायदा होगा कि हमें बैटरी में ओवर वोल्टेज प्रोटेक्शन मिलेगा, ओवर चार्ज प्रोटेक्शन मिलेगा, ओवर करंट प्रोटेक्शन भी मिल जाएगा, जिससे कि हमारी बैटरी सेफ रहेगी। और यहाँ पे मैंने ऐसे करके बनाया कि कोई भी सेल मैं निकाल भी सकता हूँ, वापस उसमें रख भी सकता हूँ। तो मान लीजिए कोई एक सेल ख़राब हो गया तो मैं उसे निकाल के अलग करके दूसरा सेल पे लगा सकता हूँ। तो इसलिए मैंने पूरा सोल्डरिंग करके बैटरी नहीं बनाया, क्योंकि वो अगर एक बैटरी ख़राब होती है ना पूरा सेल को खोलना पड़ता है। तो इसमें अगर कोई भी एक बैटरी ख़राब हो तो मैं आसानी से निकाल के दूसरा रिप्लेस कर सकता हूँ। और दोस्तों कनेक्टर की बात मैं दिखा देता हूँ। तो दोस्तों मैंने ये दो वायर बनाए हैं, तो ये जो कनेक्टर है ये भी मैंने UPS से ही उठाया है। और मैंने जो इस वायर के आप लोग मैं जूम करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो मैंने मतलब वायर को निकाल के सोल्डरिंग करके यहाँ पे ड्रिल मशीन से छेद करके थोड़ा घिस दिया, जिससे कि ये पूरा कनेक्टर जैसे हो गया। ये मतलब बेसिकली वायर का ही पार्ट है, ये कोई एक्स्ट्रा कंपोनेंट नहीं है। बस मैंने सोल्डरिंग करके इसको मतलब घिस दिया और छेद कर दिया। तो इसको मैं फटाफट से पीछे कनेक्ट कर लेता हूँ। तो इसको मैं यहाँ पे आसानी से कनेक्ट कर सकता हूँ। आप लोग यहाँ पे देख सकते हो मैंने यहाँ पे जो स्प्रिंग बनाए थे तो मैं इसे यहाँ पे लगा लेता हूँ प्लस और माइनस के हिसाब से। तो ये रेड वाला प्लस है और येलो वाला माइनस है।
तो दोस्तों इसको ना सबसे पहले मैं आपको इससे टेस्ट करके बताऊंगा, साथ में इससे मैं आपको बैटरी भी चार्ज करके बताऊंगा। तो ये मैंने पावर सप्लाई खुद ने बनाया था, तो अगर आपको ये वीडियो देखना है तो ऊपर आपको आई बटन में मिल जाएगा। तो सबसे पहले ना मैं आपको एक बार इसका वेट करके बता देता हूँ। तो मेरे पास ये छोटा मोटा वेट स्केल है, तो मैं इसी को आपको इसमें वेट करके दिखाता हूँ कि ये कितना भारी बना है। तो फिलहाल आप लोग देख सकते हो, I hope कि आपको दिख रहा होगा, यहाँ पे डिजिट यहाँ पे 0 दिखा रहा है अभी फिलहाल। तो मैंने इसको उल्टा करके रखता हूँ क्योंकि इसके नीचे आप लोग देख सकते हो गुटके लगे हुए हैं, जिससे कि ये मशीन ख़राब हो सकता है। फिलहाल मैं इसको यहाँ पे रखता हूँ। तो इसका वेट आप लोग देख सकते हो लगभग 2.7 किलोग्राम है, ये मतलब ग्राम में दिखा रहा है। तो इसका वेट लगभग 2.7 किलोग्राम है। और मैं आपको बैटरी का भी वेट दिखा देता हूँ, फिर आपको अंदाज़ा लग जाएगा कि टोटल सिस्टम की कितनी मतलब वेट है, आप इसे कहाँ कहाँ पे रख सकते हो। तो इसका वेट लगभग 600-700 ग्राम आप लोग मान सकते हो इसका वेट। तो टोटल अगर देखा जाए ना तो इन दोनों का वेट हो जाएगा आपका 3.4 kg, लगभग 3.5 kg के आसपास होगा। तो 3.5 kg का वेट का आप कहीं भी रख सकते हो इसे। तो फिलहाल सबसे पहले मैं आपको इस बैटरी को चार्ज करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले तो इस पावर सप्लाई को ऑन कर लेता हूँ। तो इसे मैंने ऑन कर लिया और इसको आप लोग देख सकते हो मैंने इसे 12.6 वोल्ट पे सेट करके रखा है। तो फिलहाल मैं माइनस को माइनस में कलेक्ट करता हूँ और मैं ना इसका डिस्प्ले को ऑन कर देता हूँ ताकि आपको दिखता रहे कि डिस्प्ले में चालू है। तो आप लोग देख सकते हो मैंने डिस्प्ले को ऑन कर दिया। तो अभी मैं ये प्लस वाला यहाँ पे लगा रहा हूँ, आप लोग यहाँ पे वोल्टेज देखना। तो आप लोग देख सकते हो यहाँ पे वोल्टेज इंक्रीज होना स्टार्ट हो चुका है और यहाँ पे करंट भी लेना स्टार्ट हो चुका है। इसका मतलब ये जो है बैटरी अभी चार्ज हो रही है, ठीक है ना। तो फिलहाल मैं इसको निकाल लेता हूँ अभी। तो आप लोग देख सकते हो वोल्टेज अभी गिर चुका है क्योंकि मैंने खोल दिया। तो फिलहाल मैं इसको निकाल लेता हूँ। तो मैं अभी आपको एक बार inverter को मतलब इससे चला के दिखाता हूँ। तो सबसे पहले मैं एक बार आपको इसका एफिशिएंसी बता देता हूँ कि ये कितना एफिशिएंट है। तो मैंने फिलहाल माइनस को कनेक्ट कर दिया और मैं प्लस को कनेक्ट कर देता हूँ इससे, और मैं स्विच को ऑन कर रहा हूँ अभी। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये नो लोड में लगभग 0.3 एम्पियर के आसपास ले रहा है। अगर इसके वाटेज में हम लोग देखा जाए तो ये 3.6 वाट कंज्यूम कर रहा है, लगभग 4 वाट के आसपास। मतलब ये बिना किसी लोड के 4 वाट के आसपास पावर कंज्यूम करते हैं, जो कि काफ़ी कम है, इतना भी ज़्यादा वाट नहीं है। तो फिलहाल मैं आपको इसका आउटपुट वोल्टेज चेक करा हूँ पहले। तो मेरे पास ये Multimeter है, आप लोग इसका आउटपुट वोल्टेज देखना। मैं इसके पीछे कनेक्ट करूँगा। तो मैं इसे AC पे लगा देता हूँ 750 वोल्ट पे। तो मैं अभी इसे पीछे पीछे कनेक्ट करता हूँ, आप लोग इसका आउटपुट देखना। तो दोस्तों इसका आप लोग देख सकते हो यहाँ पे 400 वोल्ट दिखा रहा है, क्योंकि पीक टू पीक वोल्टेज ये दिखा रहा है। मतलब अगर इसका हाफ करोगे तो आप लोगों को 220 वोल्ट हो जाएगा, क्योंकि इसमें कोई न्यूट्रल पॉइंट नहीं है ना, इसलिए ये मतलब 440 वोल्ट दिखा रहा है। तो दोस्तों ये ना 440 वोल्ट इसलिए दिखा रहा था क्योंकि इसके पीछे ना कोई न्यूट्रल का वायर नहीं है, दोनों ही फेस के वायर आ रहे हैं, इसलिए ये मतलब दोनों वोल्टेज को ऐड करके ये मतलब ये पीक टू पीक वोल्टेज आप लोग बोल सकते हो। आप लोग को AC का साइन पता होगा कि पीक टू पीक वोल्टेज एक होता है और एक होता है आपका RMS value. तो ये ना पीक टू पीक वैल्यू को दिखा रहा है, जिससे कि ये 440 वोल्ट दिखा रहा है। अगर आप उसका आधा करोगे तो वो आपका 220 वोल्ट के आसपास होगा। तो ये 220 वोल्ट आउटपुट में थ्रो कर रहा है।
तो फिलहाल मैं सबसे पहले तो आपको एक LED bulb चला के दिखाता हूँ, इसका वाटेज मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो है 9 वाट का है, तो आप लोग यहाँ पे देखना ये कितना करंट कंज्यूम करते हैं इस 9 वाट के LED bulb के लिए। फिलहाल मैंने इसे यहाँ पे कनेक्ट कर दिया, तो अभी मैं इसे पीछे कनेक्ट करता हूँ। तो दोस्तों जैसे आप लोग देख सकते हो ये जो है मतलब ब्राइट हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा ये ब्राइट जल रहा है। मैं इसको थोड़ा साइड में कर देता हूँ वरना वहाँ पे करंट नहीं दिख रहा था। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो ये 1.35 एम्पियर कंज्यूम कर रहा है। तो दोस्तों ये जो मतलब नो लोड पे ये 0.3 एम्पियर कंज्यूम कर रहा था और अभी ये 1 एम्पियर एक्स्ट्रा बढ़ गया, यानी कि ये 9 वाट लोड के लिए 12 वाट पावर कंज्यूम कर रहा है, ठीक है ना। आप लोग सोच सकते हो 9 वाट के लिए 12 वाट पावर कंज्यूम कर रहा है, तो उसके हिसाब से इसकी एफिशिएंसी क्या होगी आप लोग कैलकुलेट आसानी से कर सकते हो। अभी मैं थोड़ा बड़ा लोड दिखाता हूँ, छोटे लोड में ना काफ़ी मतलब करंट का प्रॉब्लम हो जाता है। अगर मैं बड़ा लोड लगाऊँ ना तो शायद करंट का दिक्कत चला जाए। तो फिलहाल मैं इसे खोल लेता हूँ। तो अभी मेरे पास ये CFL है, इसका वाटेज मैं आपको दिखा देता हूँ। ये जो 20 वाट का CFL है, तो अभी देखते हैं इससे ये कितना करंट कंज्यूम कर रहा है। उसके बाद मैं आपको बैटरी से भी चला के दिखाऊंगा। तो दोस्तों जैसे कि यहाँ पे आप लोग देखते हो ये जो है लगभग 1.7 एम्पियर कंज्यूम कर रहा है। तो इससे अगर हम 0.3 एम्पियर माइनस करेंगे तो वो हो जाएगा आपका 1.4 एम्पियर। तो अगर 1.4 एम्पियर और 12.6 को अगर आप इंटू करोगे तो लगभग 17-18 वाट के आसपास ही आएगा मेरे ख्याल से। तो दोस्तों ये मतलब 20 वाट के लिए लगभग 17-18 वाट कंज्यूम कर रहा है, क्योंकि ये ना पूरा फुल पावर इसमें नहीं दे रहा है और थोड़ा सा मतलब वोल्टेज ड्रॉप हो जा रहा है ना, इसलिए इसमें पावर कम आ रही है। लेकिन इससे अगर देखा जाए ना इसकी एफिशिएंसी काफ़ी अच्छी है, मतलब ये लोड के हिसाब से करंट को एडजस्ट कर लेगा आसानी से अपने आप। तो फिलहाल ना मैं इससे क्या करता हूँ, अभी मैं इसमें इस पावर सप्लाई को खोल देता हूँ, फिर मैं इसमें बैटरी का कनेक्शन करता हूँ। तो फिलहाल मैं इस लाइट को निकाल देता हूँ ताकि आपको दिखता रहे। तो I hope आपको यहाँ पे वोल्टेज दिख रहा होगा, आपको करंट पे ध्यान नहीं देना, आपको वोल्टेज पे ध्यान देना है। तो फिलहाल मैं इसको ऑन करता हूँ, आप लोगों को यहाँ पे देखना थोड़ा वोल्टेज में ड्रॉप आएगा। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो यहाँ पे थोड़ा वोल्टेज में ड्रॉप आ चुका है, क्योंकि मतलब ये करंट खींच रहे हैं ना।
दोस्तों अभी ना मैं क्या करता हूँ इसको कनेक्ट करके देखता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देखते हो बैटरी का वोल्टेज थोड़ा कम हो रहा है, क्योंकि इसमें ना ज़्यादा मतलब चार्ज नहीं है बैटरी में, मुझे चार्ज करना पड़ेगा। तो फिलहाल मैं ये वाला CFL इसमें लगाता हूँ, ये 20 वाट का CFL है। तो आप लोग देख सकते हो ये जो काफ़ी ब्राइट चल रहा है और इसमें आप वोल्टेज देख सकते हो, वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है, लेकिन इतनी भी तेज़ी से ड्रॉप नहीं हो रहा है, ये धीरे धीरे ही ड्रॉप हो रहा है। और ये ना CFL आराम से 3-4 घंटा चल जाएगा इस बैटरी से। और ये बैटरी फुल चार्ज हो गया ना तो ये आराम से 3-4 घंटा इस बैटरी मतलब CFL को चला देगा। तो फिलहाल मैं इस CFL को निकाल देता हूँ। अभी ना मैं इससे आपको कुछ मोबाइल वगैरह चार्ज करके दिखाता हूँ।
तो दोस्तों अभी ना मैं आपको इससे ये वाला मोबाइल चार्ज करके दिखाता हूँ, जिससे कि मेरे पास ये चार्जर है, तो मैं इसे पीछे कनेक्ट कर देता हूँ। तो इस चार्जर को जो मैंने पीछे कनेक्ट कर दिया और मैं इसको अभी यहाँ पे लगा रहा हूँ।
तो दोस्तों आप लोग देख सकते हो यहाँ पे मतलब चार्जिंग स्टार्ट हो चुका है। मैं आपको थोड़ा जूम करके भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो ये जो चार्जिंग करना स्टार्ट हो चुका है। तो अभी मैं आपको इससे पावर बैंक चार्ज करके बताता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, मैं आपको जूम करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हो लाइट जो है ब्लिंकिंग हो रहा है, यानी कि ये चार्ज करना स्टार्ट हो चुका है। और यहाँ पे आप लोग वोल्टेज में थोड़ा वोल्टेज ड्रॉप देख सकते हो, क्योंकि ये मतलब पावर बैंक ज़्यादा पावर कंज्यूम करता है। तो फिलहाल मैं इसको निकाल देता हूँ। तो दोस्तों अपना मैं इसका थोड़ा आपको डिसएडवांटेज और एडवांटेज बता देता हूँ।
तो दोस्तों एडवांटेज ये है कि इससे मतलब आउटपुट में एसी आता है, तो इससे आप पंखा भी चला सकते हो। मेरे पास फिलहाल मतलब सीलिंग फ़ैन लगा हुआ है मेरे घर में, तो मैं आपको दिखा नहीं सकता क्योंकि सीलिंग फ़ैन तो आपको पता है डायरेक्ट मतलब लगा हुआ होता है वायर के साथ, उसमें कोई प्लग पॉइंट नहीं होता है, तो इसलिए मैं इसको सीलिंग फ़ैन नहीं दिखा सकता, वरना आप इससे फ़ैन भी चला सकते हो क्योंकि इसके आउटपुट में एसी वोल्टेज आता है। और दूसरी बात यह है कि इससे आपको मतलब लगभग 100 वाट तक के लोड ले सकते हो। मेरे पास 100 वाट का बल्ब भी नहीं है, इसलिए मैं आपको नहीं दिखा सकता। अगर मेरे पास फ्यूचर में मैं 100 वाट का बल्ब लेके आपको इसमें एक बार टेस्ट करके बता दूंगा। अगर आप इससे मतलब 9 वाट या 7 वाट का LED चलाओगे ना 4-5 रूम में, तो ये आसानी से 1 से 2 घंटा बैकअप आसानी से दे देगा। बस आपको इस बैटरी को चार्ज करने के लिए थोड़ा अच्छा खासा चार्जर चाहिए होगा, वरना अगर आप किसी छोटे से चार्जर से चार्ज करोगे तो काफ़ी टाइम लग जाएगा, क्योंकि ये जो है 10 AH का बैटरी है, 12 वोल्ट 10 AH का बैटरी टोटल। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ, इसमें जो मैंने बैटरी यूज़ किया ना, तो इसमें एक सेल का कैपेसिटी लगभग 2000 mAh के आसपास है, तो मैंने 4 सेल यूज़ किया, तो इसका तो कैपेसिटी हो जाएगा आपको 8000 mAh। तो दूसरा वाला मेरे पास बैटरी का सॉकेट खाली है, इसलिए 10,000 mAh तक नहीं गया, वरना ये 10,000 मतलब 10 AH तक हो जाता। और दोस्तों इसका जो मैं आपको कुछ डिसएडवांटेज बता देता हूँ कि ये जो है टोटल स्क्वायर वेव का आउटपुट करता है, जिससे कि आपके मतलब ज़्यादा जो वैल्यूएबल आइटम्स है, पीस है, मतलब ज़्यादा जो सेंसिटिव आइटम्स है, उनको आप इसमें मत लगाइए ज़्यादा देर के लिए, वरना वो ख़राब भी हो सकता है। आप इसमें मोबाइल वगैरह चार्ज कर सकते हो, लाइट जला सकते हो, Laptop भी चार्ज कर सकते हो, साथ में पंखा भी चला सकते हो, लेकिन आपसे ज़्यादा सेंसिटिव आइटम मत लगाओ, ज़्यादा महंगा आइटम मत लगाओ, मतलब ज़्यादा महंगा Laptop या ज़्यादा महंगा फ़ोन मत लगाइए, जिससे ये ख़राब भी हो सकता है अपना आपका जो चार्जर है। आप इसे छोटे इमरजेंसी में इसे यूज़ कर सकते हो, वरना आप नॉर्मल जो फ़ोन्स होते हैं उनका भी यूज़ कर सकते हो। ज़्यादा महंगा फ़ोन यूज़ मत करना, वरना वो स्क्वायर वेव की वजह से ख़राब भी हो सकता है। तो आपको तो पता है inverter में स्क्वायर वेव भी आउटपुट निकलता है, साइन वेव भी निकलता है। तो साइन वेव वाला अच्छा होता है, लेकिन वो काफ़ी कॉस्टली होता है, उसको मतलब इतनी सस्ते में नहीं बना सकते जितने सस्ते में मैंने इसे बनाया है। और दोस्तों मैं इसका कॉस्ट की बात करूँ तो मुझे लगभग ये 1000 रुपये के आसपास पड़ा है, क्योंकि इसका जो बोर्ड है मुझे लगभग 150 का मिला। और ये जो बैटरी है मैंने पुराने Laptop के बैटरी से निकाला है, जो कि मुझे एक बैटरी लगभग 20 रुपये का पड़ा। बाकी वो जो मतलब आप मॉड्यूल देख सकते हो वो 200 रुपये का है। और इसके जो अंदर मैंने ट्रांसफार्मर लगाया है वो भी मैंने मतलब ऑफलाइन ही खरीदा था, इसे ऑनलाइन नहीं खरीदा, पुराना मतलब UPS में से निकाला। तो एक तो मेरे पास इसी में पड़ा हुआ था जो कि मेरा फ्री में था, और दूसरा मैंने परचेज़ किया था 150 रुपये में, मतलब ऑफलाइन मार्केट से। बाकी इसका जो प्लाईवुड खरीदा था आप छोटे से आपका लगभग मतलब 50 रुपये के प्लाई से काम हो जाएगा, लेकिन अब मैंने थोड़ा बड़ा ही प्लाई खरीदा था, तो इसलिए मुझे वो प्लाई 150 रुपये का पड़ा था। और दोस्तों इसमें मैंने पेंट वगैरह भी किया तो उसमें भी थोड़ा बहुत खर्चा आया। तो मैं आपको बता दूँ ये मुझे लगभग आपका मतलब 1000 के नीचे ही बन जाएगा ये आसानी से आप, और इसको आपको थोड़ा मेहनत भी करना पड़ेगा आपको ऐसा डिज़ाइन देने के लिए। तो दोस्तों भाई जो इसका सर्किट डायग्राम आपको मैंने शेयर कर दिया, तो आप वहाँ से देख सकते हो कि मैंने बैटरी को कैसे बनाया और इसको मैंने कैसे बनाया। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ कि आपको ये inverter पसंद आई। तो अगर आपको ये पसंद आई ना, एक लाइक जरूर से कर देना, और अगर चैनल पर बार आ रहे हो तो सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट अगले वीडियो पर।